तो कैसे हैं आप लोग आई होप अच्छे ही होंगे तो आपका स्वागत है एक नई इंट्रेस्टिंग टेक वीडियो में सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक आमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकन को भी ब्रैस कर दीदे तकी आने वाली नई वीडियो की नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब आते हैं अपने topic पर हमारा आज का topic है इस video को topic है how to remove watermark from any video मतलब किसी भी video से watermark को कैसे remove करते हैं चाये वो कोई भी video हो एटो जट कोई भी video उस वीडियो में से वाटरमार्क को किस तरीकी से परप करा हूं एक जोबर Walmart वीडियो में जिससे आप किसी भी वीडियो के वाटरमार्क को अराम से रिमॉव कर सकते हैं छोका किillarकिर वीडियो कोई वाटरमार्क को multiplier कर सकते हैं及 और इसके साथ साथ आप किसी वीडिव के रेजो रिजुलेयो को हाई कर सकते हैं या फिर लो कर सकते हैं etcetera, etcetera ,and बाकिवेशन के बार में मैं आपसे आगे वानी वीडिव में बात करUंगा अब आप देह लेते हैं कि इस एप्ली के संगों किस तरीके से हिंस्टाल करना है एंड इस application किस तरीके से यूज़ करके watermark को कैसे remove करना है इस application को download करने के लिए आपको सबसे पहले अपने play store को open करना है then play store पर search करना है audio video factory या आप description में दी हुई link पर click करके सीधे play store की link पर जा सकते हैं एंड भी वहाँ से सीधे शीधे download कर सकते हैं सो मैं इस application को download नहीं करूंगा विकूज मैंने पहले से इस application को download किया हुआ है तो आपको इस application को download करना है then just इसको open करना है अब यह application आपसे कुछ stories permissions मागेगा उनको allow कर देना है आपको अपने सामने अब एक आपको अप्सें दिखाए दे रहा है उस पर टैप करना है तो आपको select from library नाम का एक option दिखाए दे रहा है उस पर टैप करना है आपको जिस भी वीडियो का watermark remove करना है उस वीडियो को माँसे उस वीडियो को माँसे select करने ना है जैन स्लेक्ट करने के बाद आपको जैन आपको सामने बहुत सारे options दिखाए दे रहोंगे जैसे की convert etc etc जैन आपको convert पर click करना है जैन आपको यहां पर preset नाम का option दिखाए दे रहा है और उसके नीचे आपको यहां पर android MP4 low quality वाला option दिखाए दे रहा है उस पर click करने के बाद उसको as264 कर देना है एंड जो video resolution है उसको आपको 480 pixels पर कर देना है and bit rate को जितना high हो सकता है उतना high कर देना है as you can see and then आपको नीच ओ थोड़ा scroll करना है नीचे आपको यहां पर watermark remover का एक option दिखाए दे रहा है देन इस पर देन इस पर click कर देना है click करने के बाद आपकी वीडियो में जहां पर भी watermark है वहां पर इस ग्रोप वाले option को ले जाना है अब उस पर उस watermark के ऊपर इसको पूर तरीके से कवर कर देना है as you can see and then आपको फिर से ऊपर क्यों करना है and right वाले option पर click कर देना है and यह दो चार मिर्ट लेगा यह थोड़ा सा convert होने में तो चार मिर्ट लेगा इतना मैं आपनी वीडियो को skip कर देता हूं now you can see my video अब मेरी वीडियो को watermark remove हो चुका है as you can see and so आप देख सकते हैं और यह समझ सकते हैं कि यह watermark को किस तरीक से remove करता है so अगर आपको यह application अच्छी लगी हो तो download करना मत बूलना and इस वीडियो को like करना share करना एंड चैनल को subscribe करना भी मत बूलना तो इस वीडियो का second part में लिकर आउंगा so ऐसी ही interesting video में आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए goodbye